नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका AFFAIRS CLOUD में। तो दोस्तों, जिस बात का डर था वही हुआ। Russia ने Ukraine के खिलाफ अब तक का सबसे बड़ा एक्शन ले लिया है और कल देर रात ये खबर निकल कर आई कि रूस ने Ukraine का विभाजन कर दिया है और विभाजन करके तीन देशों में बांट दिया है और अमेरिका सहित तमाम देशों ने रूस पर सैंक्शन लगाना भी स्टार्ट कर दिया है। और अमेरिका जहाँ सिर्फ Ukraine पर हमला करने की चेतावनी ही देता रह गया और रूस के इस दांव से पूरा नाटो भी पस्त हो गया। तो चलिए दोस्तों, पूरे मामले को आपको विस्तार से बताता हूं। उससे पहले जो चैनल पर नए हैं उनसे रिक्वेस्ट है, नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन को प्रेस कर बेल आइकन को भी दबा लें, क्योंकि मैं इस चैनल पर हर रोज डिफेंस से जुड़ी खबरें देता हूं। तो चलिए दोस्तों, अब वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों, कल रात से ही ये खबरें आना स्टार्ट हो गई थी कि रूस और Ukraine सैनिकों के बीच झड़प हुई है और रूसी मीडिया ये दावा कर रहा था कि Ukraine के दो बख्तरबंद गाड़ियां रूस की सीमा में घुस रही थी और रूस के सैनिकों ने आरपीजी से उन दोनों बख्तरबंद गाड़ियों को उड़ा दिया है, जिसमें Ukraine के पांच सैनिकों की मौत हो चुकी है। और रूसी मीडिया के इस दावे के बाद Ukraine की तरफ से एक बयान दिया गया है कि रूस ये दावा झूठा कर रहा है और रूस जिस इलाके में हमला करने का दावा कर रहा है उस इलाके में हमारे एक भी सैनिक तैनात नहीं है। खैर, थोड़ी देर बाद ही Vladimir Putin ने कल रात एक स्पीच देना स्टार्ट किया और कहा कि Ukraine इतिहास में कभी एक देश था ही नहीं। और पुतिन यही नहीं रुके, पुतिन ने अमेरिका पर सीधा आरोप भी लगाया कि आज के समय में अमेरिका Ukraine को इस्तेमाल कर रहा है Ukraine को नाटो में शामिल करने के लिए। और इन सब के बाद पुतिन ने यह कह दिया कि मैं अब अनाउंस करता हूं कि Ukraine से अब दो नए देश बनेंगे, जिसमें पहला देश है लुहांस्क, जिसे आप देख सकते हैं, और दूसरा देश है डोनेस्क। और आप देख रहे होंगे कि Ukraine का इस तरीके से बंटवारा हो चुका है और कल रात तक Ukraine एक देश था, आज से Ukraine बंटकर तीन देश बन चुके हैं। और Vladimir Putin यहीं पर नहीं रुके, इसके बाद पुतिन ने अपनी आर्मी को आदेश दिया आगे बढ़ने का। और देखिए, पहले रूस की आर्मी लुहांस्क और डोनेस्क जो Ukraine और रूस का बॉर्डर था वहां पर तैनात थी, और जैसे ही पुतिन ने आदेश दिया कि ये दोनों देश एक प्रॉपर इंडिपेंडेंट कंट्री हैं रूस की नजरों में, ठीक इस आदेश के बाद रूसी सेना ने लुहांस्क और डोनेस्क के पूरे इलाके को अपने कब्जे में ले लिया है। और आज के समय में रूस ने Ukraine के दो इलाकों को कब्जा कर लिया है और इन दोनों इलाकों को एक नया देश घोषित कर दिया है और इन दोनों देशों का रशियन आर्मी प्रोटेक्ट कर रही है। और ये दोनों देश प्रो रशियन देश हैं, क्योंकि जो यहाँ के लोग हैं वो रशियन के सपोर्टर हैं। और फिलहाल के लिए रूस इन दोनों देशों की Ukraine आर्मी से रक्षा कर रहा है। और अब जो ये दो नए देश बने हैं इनका झंडा भी बनाया जा चुका है और रूस इन दोनों देशों के प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर को भी घोषित कर रहा है। अब आप लोग कहेंगे कि रूस के देश घोषित करने से क्या होता है, पूरी दुनिया तो मान्यता नहीं देगी। तो आपको बता दूं, फिलहाल के लिए तो रूस ने मान्यता दी है इन देशों को, और इसके बाद और भी देश आगे आएंगे इन देशों को मान्यता देने के लिए, जैसे सीरिया, वेनेजुला और बहुत से ऐसे रूस के मित्र देश हैं जो मान्यता देंगे। और चीन भी आगे आ सकता है इन देशों को मान्यता देने के लिए। और कल ही ये खबर निकल कर आई है कि चीन ने अमेरिका के ऊपर प्रतिबंध लगा दिया है और चीन अमेरिका पर प्रतिबंध लगाकर रूस को यह दिखाना चाहता है कि हम रूस के साथ हैं और जो फ़िलहाल अमेरिका पूरी दुनिया पर प्रतिबंध लगाता फिरता था, आज के समय में ये अमेरिका पर प्रतिबंध लगा रहे हैं। और इन सब बातों से आपको ये पता चल गया होगा कि अमेरिकी इतिहास में इतना कमज़ोर राष्ट्रपति आज तक नहीं बना। और जैसा कि आप सभी ने देखा कि ना तो अमेरिका ने अपनी आर्मी को Ukraine में भेजा और ना ही नाटो Ukraine के बचाव में उतरा। और फ़िलहाल रूस को जो चाहिए था, रूस ने वो हासिल कर लिया है। और हो सकता है रूस भविष्य में या फिर कुछ महीनों में या आने वाले कुछ दिनों में Ukraine के और हिस्सों को कब्जाए। और अमेरिका, ब्रिटेन जैसे देशों ने रूस पर सैंक्शन लगाना भी स्टार्ट कर दिया है। लेकिन रूस ये जानता है कि कितने सैंक्शंस लगाओगे, रूस की इकोनॉमी पर कोई बहुत बड़ा प्रभाव तो पड़ेगा नहीं। अभी रूस सिर्फ़ इसी बात पर ध्यान दे रहा है कि Ukraine नाटो के पास ना चला जाए। और रूस ने Ukraine और अपने देश के बीच बफर जोन को भी अभी के लिए बना दिया है। और ये भी हो सकता है कि जल्दी ही Ukraine का और भी हिस्सा कब्जाया जाए। और हो सकता है कि स्विफ्ट इंटरनेशनल पेमेंट से रूस को निकाल दिया जाए। और आज के समय में Russia की करेंसी रूबल इतिहास में सबसे कमज़ोर करेंसी बन गई है। और आप देख सकते हो कि एक डॉलर अस्सी रूबल के बराबर हो गया है। यहाँ तक भारतीय रुपए भी रशियन रूबल से कई गुना ज़्यादा ताकतवर बन गया है और रूस की स्टॉक मार्केट भी तेज़ी से गिर रही है। खैर, अब सबसे बड़ा सवाल ये उठता है कि इन सब का प्रभाव भारत पर क्या पड़ेगा। देखिए, रूस की इस हरकत पर चीन भी एक्टिव हो जाएगा और चीन की कोशिश रहेगी कि ताइवान पर हमला करे और अफ़गानिस्तान टूट गया है, Ukraine भी गया, अब ज़्यादा चांस है कि ताइवान भी हाथ से जाएगा। और ये सब हो रहा है अमेरिका के कमज़ोर राष्ट्रपति की वजह से। और अगर इस समय डोनाल्ड ट्रंप राष्ट्रपति होते तो शायद ये सब ना होता। खैर, इस समय यूएन में आपात बैठक चल रही है। अब अमेरिका भारत पर दबाव बनाएगा कि आप रूस से मिलिट्री रिलेशंस खत्म करो। और हो सकता है कि भारत का एस फोर हंड्रेड भी यूएस के सैंक्शन में आ जाए। और यहाँ पर आप अगर भारत के लिहाज से देखो तो भारत के लिए बिल्कुल भी सही नहीं है। और चीन को ये मौका मिल गया है कि रूस मजबूरी में आकर चीन से मिलिट्री डील और अन्य तरह की डील करेगा, लेकिन भारत पर ये सारे यूरोपियन देश दबाव बनाएँगे कि आप रूस से हथियार खरीदना या किसी तरह की डील करना बंद करें। और अब ऐसे समय में भारत को कड़े फैसले लेने होंगे और हो सकता है भारत रूस के खिलाफ भी बोलता दिखे। और भारत के सामने इस समय बहुत डिफ़िकल्ट अपॉर्चुनिटीज़ आ गई हैं और बहुत ही खराब समय है भारत और रूस के रिश्तों के बीच। अब आप लोग कमेंट में बताएँ कि क्या भारत को रूस की मदद करनी चाहिए या फिर अमेरिका के साथ खड़ा होना चाहिए, क्योंकि इतिहास में जब भारत पर हमला करने के लिए अमेरिका ने अपना सातवां बेड़ा पाकिस्तान की मदद के लिए भेजा था, उस समय रूस ने हमारी मदद करके अमेरिका के इस बेड़े को वापस ढकेल दिया था। और आज के समय में अमेरिका भले ही भारत का दोस्त है, लेकिन आप लोगों को तो पता होगा कि अमेरिका ने इराक, ईरान में क्या किया, वियतनाम में क्या किया। तो ऐसे में भारत को रूस का साथ देना चाहिए या फिर अमेरिका का, कमेंट में ज़रूर बताएँ और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेट कर लें ताकि जैसे ही मैं डिफेंस से जुड़ी खबरें दूं आपके पास सबसे पहले पहुंचे। धन्यवाद।